नमस्कार साथियों, तो चलिए आज की इस क्लास में हम लोग बात करेंगे ममता बनर्जी के जीवन के बारे में। एक सामान्य जानकारी हम लोग देख लेंगे, जिससे क्या रहेगा कि सबको मालूम रहेगा कि ममता बनर्जी आखिर हैं कौन, कब इनका जन्म हुआ है और राजनीतिक सफ़र इनका क्या रहा है। इनके बारे में और भी जो भी महत्वपूर्ण पॉइंट होंगे उन्हें भी हम लोग देख लेंगे। आपको बड़ी दिलचस्पी होगी कि आप समझिए कि हमारे प्रधानमंत्री पर जिस तरह से स्वयं प्रधानमंत्री पर कोई भ्रष्टाचार के आरोप नहीं है, उसी तरह आप कह सकते हैं कि ममता बनर्जी पर पर्सनल बता रहा हूँ, कोई अभी तक भ्रष्टाचार के आरोप नहीं है। आप देखते होंगे कि एक सफ़ेद साड़ी में रहती हैं, नॉर्मल स्लीपर यानी कि जो एक तरह से स्लीपर आती हैं चप्पल, वही पहन के चलती हैं। और आप समझिए इस तरह अगर कोई मुख्यमंत्री इस तरह के कपड़े पहनता है और बीच हमारे सबके बीच रहता है तो हम लोग क्या सोचते हैं कि हमारे ही बीच का आदमी है, और हमसे उसका क्या रहता है कि हम लोगों का लगाव भी बढ़ जाता है, अपनी जो भी समस्याएं रहती हैं हम लोग आराम से रख सकते हैं। आप समझ रहे हैं? तो ये भी कहा जाता है, मैं पढ़ा पढ़ रहा था इनके बारे में और भी, कि अभी भी एक छोटे से घर में रहती हैं। समझ रहे हैं अभी कि आप समझिए कि एक तरफ आप देखेंगे बिहार, उत्तर प्रदेश हो कि यहाँ कोई अगर सरपंच हो या विधायक बन जाता है तो बड़ा महल बनवा लेता है, लेकिन इनके साथ ऐसा नहीं है, ठीक है। और देखिए परिवार पर तो आरोप लगते ही रहते हैं, कोई भी हो, आप समझ रहे हैं, लेकिन सीएम कैसा है, पर्सनल व्यक्ति कैसा है, वो मायने जरूर रखता है, ठीक है। और आप समझ लो लोग ये भी जान रहे हैं कि अभी आपके करंट में 28 राज्य हैं, 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं, जिनमें से आप देखते हैं 8 केंद्र शासित प्रदेशों में से 3 में आपके सीएम यानी कि विधानसभा की व्यवस्था की गई है। इस तरह आप कह सकते हैं कि 31 राज्यों में केवल एक राज्य ऐसा है जहां अभी करंट में महिला मुख्यमंत्री है, वो है पश्चिम बंगाल। समझ रहे हैं आप लोग? और इस तरह से आप लोग कह सकते हैं कि देखिए कि महिलाओं को कहाँ बराबर का अधिकार मिला हुआ है। देखिए कागजों में मिल जाना अधिकार एक अलग बात होती है, लेकिन धरती पर कितना लागू हो रहा है ये आप लोगों को साफ-साफ दिखाई दे रहा होगा। और आपने देखा है कि अभी 2019 में आपकी 17वीं लोकसभा का चुनाव भी हुआ था, उसमें केवल आप समझ सकते हैं कि 78 महिलाएं चुनी गई हैं। आप समझ रहे हैं कि 78 महिलाएं चुनी गई हैं, ना के बराबर एक तरह से आप कह सकते हैं। तो यहाँ भी आप लोगों को देखने को मिलता है। और आपको पश्चिम बंगाल के बारे में दो चार पॉइंट याद रखना चाहिए। और अपने राज्य की आप लोग बताइए कि पहली मुख्यमंत्री महिला मुख्यमंत्री कौन थी। आप जिस भी राज्य में रहते हैं अगर उसमें कोई महिला मुख्यमंत्री हुई है तो आप लोग नीचे लिख सकते हैं। पश्चिम बंगाल के बारे में आपको एक सामान्य जानकारी दे देता हूं, उसके बाद हम लोग ममता बनर्जी के बारे में बात करेंगे। तो यहाँ आप लोगों को देखने को मिलेगी ये हमारी प्यारी पृथ्वी, और एशिया में ये देख रहे होंगे आप लोग भारत, ठीक है। यहाँ से आप लोग जाएंगे तो ये है आपका पश्चिम बंगाल, ठीक है। इसकी राजधानी होगी कोलकाता। यहाँ आप लोगों को अच्छे से दिखाई दे रहा होगा, वरना यहाँ देखिए आप लोग, देखिए यह है पश्चिम बंगाल। तो आप लोगों को याद होना चाहिए कि 26 जनवरी 1950 को इसकी स्थापना हुई थी पश्चिम बंगाल की। और यहाँ आपकी विधानसभा सीटों की बात करें तो दो सौ चौरानवे सीटें देखने को मिलेगी। लोकसभा सीटों की बात करें तो 42 सीटें देखने को मिलेगी। राज्यसभा सीटों की बात करें तो 16 सीटें देखने को मिलेगी। इस तरह के क्वेश्चंस भी कई बार आपसे पूछ लेता है, ठीक है। और अगर आपसे पूछे कि पश्चिम बंगाल से लगे राज्य कौन कौन से हैं तो देखिए उड़ीसा की सीमा भी पश्चिम बंगाल से लगती है, झारखंड की भी लगती है और बिहार की भी लगती है और सिक्किम की लगती है और असम की भी लग रही है, देखिए, ठीक है। और आपसे अगर पूछे कि अंतर्राष्ट्रीय सीमा किस किस देश से लगती है तो आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि पश्चिम बंगाल की सीमा नेपाल से लगती है, भूटान से भी लगती है और बांग्लादेश से भी लगती है। तीन देशों से लगती है पश्चिम बंगाल की सीमा, ठीक है। और नीचे आप देखेंगे बंगाल की खाड़ी है। इन राज्यों के बारे में मुझे लगता है कंठस्थ आपको याद होना चाहिए, क्योंकि कई बार क्वेश्चंस पूछ लेता है कि इस राज्य की सीमा कितने राज्यों से लगती है, कौन-कौन से राज्य की सीमा तीन देशों से लगती है, ठीक है। तो ये भी आपको मालूम होना चाहिए। अब बात करते हैं हम लोग ममता बनर्जी के बारे में। आखिर इनके बारे में क्या-क्या पॉइंट जानने लायक हैं। देखिए सबसे पहले तो आप लोग याद रखिए, ये आप लोगों को दिखाई भी दे रहा होगा, ये इनका पिक्चर है, ठीक है, फोटो यानी कि इन्हें भी आप लोग देख लीजिए। इनका नाम है ममता बनर्जी और ममता बनर्जी, और याद रखिए इनका उपनाम दीदी भी के दीदी के नाम से भी लोग इन्हें पुकारते हैं। और इनके जन्म की अगर बात करें हम लोग तो 5 जनवरी 1955 को हुई थी। 5 जनवरी 1955 को इनका जन्म हुआ था। कहाँ हुआ था? कोलकाता, पश्चिम बंगाल में, ठीक है। और इनके अगर माता की बात करें तो माता का नाम था गायत्री देवी और पिता का नाम परमीलेश्वर बनर्जी था। और इनकी आप लोग जानते हैं राजनीतिक पार्टी भारतीय तृणमूल कांग्रेस है, जो एक तरह से आप कह सकते हैं कि कांग्रेस से अलग होके बनी हुई थी। अगर इनके भाइयों की बात करें हम लोग तो इसमें अमित बनर्जी हो गया, अजीत बनर्जी, काली बनर्जी, बबन बनर्जी, गणेश बन, गणेश बनर्जी, समीर बनर्जी। एक तरह से आप कह सकते हैं कि इनके छह भाई हैं और अकेली बहन है, ठीक है। शिक्षा की अगर हम लोग बात कर लें तो इसमें जोग माया देवी कॉलेज से इन्होंने बीए की और श्री शिक्षायत कॉलेज से इस्लामी इतिहास में एमए और जोगेश चंद्र चौधरी लॉ कॉलेज से इन्होंने कोलकाता से कानून में डिग्री भी की। यानी आप कह सकते हैं कि काफ़ी पढ़ी लिखी महिला भी है, ठीक है। और पढ़ा लिखा मुझे लगता है कि सीएम होना भी चाहिए, कम से कम वो हमारा दर्द तो समझे। आप समझिए कि अनपढ़ को किसी अनपढ़ को मुख्यमंत्री बना दें तो आप देखते हैं बाकी राज्यों में जहां अनपढ़ मुख्यमंत्री हैं वहां क्या हाल हो रहा है, ठीक है।
तो हमेशा पढ़ा लिखा कोई भी आप अपना प्रतिनिधित्व चुन रहे हैं तो पढ़ा लिखा चुना करिएगा। अब बात आती है सबसे जरूरी कि ममता बनर्जी का राजनीतिक कैरियर कहाँ से शुरू होता है आखिर। तो याद रखिए, सत्ता की गलियों में ममता की दिलचस्पी बचपन से ही थी और शायद यही कारण है कि महज पंद्रह साल की उम्र में ही से ही ममता सियासत में एंट्री करने की कोशिश में जुट गई थी। आप समझ सकते हैं एक बच्ची क्या जन मतलब आप बच्ची ही रही होंगी पंद्रह साल में, तभी से ये लोग एक क्या जो भी राजनीति है इसमें एंट्री हो चुकी थी। इसी समय अपनी पढ़ाई के दौरान ममता बनर्जी ने कांग्रेस पार्टी से संबंधित छात्र परिषद की नींव रखी और जीत भी हासिल की। इसी के साथ ममता बनर्जी कई स्थानीय पार्टियों से भी जुड़ी रही। ठीक है, आगे चलते हैं हम लोग और इसमें सबसे पहले आप देखिए ममता बनर्जी का राजनीतिक इतिहास। उन्नीस सौ छिहत्तर से उन्नीस सौ अस्सी तक ममता बनर्जी पश्चिम बंगाल पश्चिम बंगाल में पश्चिम बंगाल में महिला कांग्रेस आई की महासचिव रही हैं। कब से? उन्नीस सौ छिहत्तर से लेकर उन्नीस सौ अस्सी के बीच। ठीक है, याद रखिए यहाँ से उनका असली कैरियर, राजनीतिक कैरियर शुरू होता है। उन्नीस सौ अठहत्तर से लेकर उन्नीस सौ इक्यासी तक आप देखेंगे कलकत्ता दक्षिण की जिला कांग्रेस कमेटी इंदिरा की सचिव रही हैं। ठीक है, उन्नीस सौ चौरासी में आप देखेंगे आठवीं लोकसभा की सदस्य के रूप में चुनी गई और अखिल भारतीय युवा कांग्रेस आई की महासचिव भी बनी। और एक बात आप लोगों को बड़ी दिलचस्प बता रहा हूं कि ये सबसे कम उम्र में चुनी जाने वाली सदस्य थी एक तरह से। ठीक है, फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ पचासी से लेकर उन्नीस सौ सतासी तक अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों की कल्याण समिति की सदस्य भी रही हैं। आप देखेंगे उन्नीस सौ सतासी से उन्नीस सौ अट्ठासी में मानव संसाधन विकास मंत्रालय की परामर्श समिति में और अखिल भारतीय युवा कांग्रेस की राष्ट्रीय परिषद आई और गृह मंत्रालय पर सलाहकार समिति की सदस्य भी रही हैं। आप समझ सकते हैं कितनी एक तरह से पावर पावरफुल नेता रही हैं और कितना कंधा इनके कंधों पर भार भी रहा है, कितनी जिम्मेदारियां रही हैं। इसीलिए आप समझ सकते हैं कि इतनी बड़ी पार्टी खड़ी की हुई है अपने दम पर। आप समझ रहे हैं। उन्नीस सौ अट्ठासी में आप देखेंगे कांग्रेस संसदीय दल की कार्यकारी समिति की सदस्य बनी। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ नवासी राज्य की प्रदेश प्रदेश कांग्रेस कमेटी की कार्यकारी समिति के सदस्य बनी। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ नब्बे में पश्चिम बंगाल की युवा कांग्रेस अध्यक्ष बनी और उन्नीस सौ इक्यानवे में दसवीं लोकसभा सदस्य की लोकसभा के लिए उनका दूसरा चुनाव था। ठीक है, दूसरी बार भी लोकसभा चुनाव जीती हुई। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ इक्यानवे से लेकर उन्नीस सौ तिरानवे युवा मामले और खेल विभाग, मानव संसाधन विकास, महिला एवं बाल विकास की राज्य मंत्री बनी। कब? उन्नीस सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ तिरानवे के बीच। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ तिरानवे से उन्नीस सौ छियानवे तक गृह मामलों पर समिति की सदस्य रहीं। और फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ छियानवे, पंचानवे से छियानवे में लोक लेखा समिति की सदस्य, गृह मंत्रालय की सलाहकार समिति की सदस्य रहीं। आप देख रहे होंगे कि कहीं इनका एक तरह से हार का सामना करना ही नहीं पड़ रहा है। देख रहे हैं, एक मतलब आप कह सकते हैं सीढ़ियों दर सीढ़ियों चढ़ती जा रही हैं। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ छियानवे में ग्यारहवीं लोकसभा के सदस्य के रूप में चुनी गई, ये तीसरा टाइम था उनका, तीसरी बार चुनी गई, ठीक है। और लगातार आप देख रहे हैं कहीं हार नहीं मिल रही उन्हें। उन्नीस सौ छियानवे से लेकर उन्नीस सौ संतानवे गृह मामलों पर गृह मंत्रालय की परामर्श समिति की सदस्य बनी और उन्नीस सौ संतानवे से में देखेंगे अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस की स्थापना की और इसकी अध्यक्षता बनी, यानी कि आप समझ सकते हैं कि कांग्रेस से अलग हो गई, ठीक है। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ अंठानवे में बारहवीं लोकसभा यानी कि चौथी बार भी सदस्य के रूप में फिर से निर्वाचित हुई है। इस तरह से मुझे लगता है कि सफलता कम ही लोगों को मिलती है। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ अंठानवे से निन्यानवे में रेल समिति की अध्यक्षता, गृह मंत्रालय की सलाहकार समिति की सदस्य, सामान्य प्रयोजन समिति की सदस्य बनी। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे में तेरहवीं लोकसभा की पांचवी बार सदस्य के रूप में चुनी गई और सामान्य प्रयोजन समिति के सदस्य के रूप में नियुक्त की गई और लोकसभा में अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस की राजनेत्री बनी। और आप समझिए कि अटल बिहारी वाजपेयी के समय ये एक, एक तरह से आप कह सकते हैं कि सरकार भी में शामिल रही हैं, ठीक है। और तेरह अक्टूबर उन्नीस सौ उन्नीस सौ निन्यानवे से सोलह मार्च दो हज़ार एक तक Railway की केंद्रीय कैबिनेट मंत्री बनी, ठीक है, अटल बिहारी वाजपेयी के समय, ठीक है। फिर आप देखिए दो हज़ार एक से लेकर दो हज़ार तीन तक ये उद्योग मंत्रालय की सलाहकार समिति की सदस्य बनी और आठ सितंबर दो हज़ार तीन से लेकर आठ जनवरी दो हज़ार चार तक केंद्रीय कैबिनेट मंत्री, लेकिन बिना किसी पोर्टफोलियो के, यानी कि कोई मंत्रालय ने नहीं मिला, लेकिन ये मंत्री बने रहे। फिर आप देखेंगे नौ जनवरी दो हज़ार चार से लेकर मई दो हज़ार चार तक कोयला और खानों की केंद्रीय मंत्री रहे, ठीक है। और दो हज़ार चार में आप देखेंगे चौदहवीं लोकसभा की सदस्य के रूप में छठी बार चुनी गई और कानून एवं न्याय, लोक शिकायत और कार्मिक पर समिति की सदस्य भी बनी। पाँच अगस्त दो हज़ार छह को आप देखेंगे गृह मामलों की समिति की सदस्य बनी और आप देखेंगे दो हज़ार नौ में पंद्रहवीं लोकसभा के सदस्य के रूप में चुनी गई सातवीं बार। आप समझ सकते हैं कि ऐसा नेता, मुझे लगता है कि सफलता इस तरह की कम ही नेताओं को मिलती है। मुझे लगता है कुछ काम तो किया होगा, देखिए तभी इन्हें इतना लोगों का प्यार रहा है। और आप समझिए पश्चिम बंगाल में भी काफ़ी इनके एक तरह से अच्छी मतलब लोकप्रिय नेता रही हैं, समझ रहे हैं आप लोग। और अब देखिए क्या होता है, लेकिन अब देखिए जनता पर निर्भर करता है किसे जिताती है क्या, लेकिन अभी तक यही सुनने को मिला है कि बहुत ईमानदार ही एक तरह से नेता है। और याद रखिए, मैंने पहले भी आप लोगों से बोला है कि चोर सब हैं, समझ रहे? और याद रखिए, किसी भी महिला के बारे में, किसी नेता के बारे में आप अगर उल्टा सीधा लिखते हैं तो इससे क्या रहता है कि आपकी परवरिश का मालूम चलता है कि आपके परिवार के संस्कार क्या रहे हैं, आपकी किस परिवार, किस माहौल में, परिवार के माहौल में आपकी लालन पालन हुआ है। इसलिए अपने शब्द जो भी निकाला करिएगा अच्छे एक मर्यादा में रहकर निकाला करिएगा, ठीक है। और 31 मई 2009 से लेकर जुलाई 2011 तक Railway के केंद्रीय कैबिनेट मंत्री, संसद की लोकसभा में अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस की राजनेत्री रही हैं। आप देखेंगे 9 अक्टूबर 2011 को 15वीं लोकसभा की सदस्य सदस्यता से इस्तीफा दिया इन्होंने, क्योंकि आप देखते हैं कि मुख्यमंत्री बनना था, ठीक है। और आप समझ सकते हैं कि 26 मई 2011 को पश्चिम बंगाल की पहली महिला मुख्यमंत्री बनी। 2011 में इन्होंने पहली बार मुख्यमंत्री का पद संभाला था, ठीक है। फिर आप देखेंगे दोबारा होता है 19 मई 2016 को रिजल्ट आता है और एक तरह से आप 2016 में चुनाव होता है विधानसभा का, और वह लगातार दूसरी बार पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री बनते हैं। और आप देखिए आने वाले चुनाव में क्या होता है, ये आगे भी आप लोग जोड़ते रहिए, अपडेट अपडेट होता रहा करिएगा, ठीक है। अब बात करते हैं इनकी अगर उपलब्धियों की बात करें कि इन्होंने कितने अच्छे अच्छे काम किए हैं, इसी कारण इन्हें जनता का प्यार मिला है, तो उसे भी हम लोग देख लेते हैं। उन्नीस सौ संतानवे में कांग्रेस से अलग होने के बाद अब ममता बनर्जी ने सफलतापूर्वक एक नई पार्टी का गठन किया था और नई पार्टी अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस बाद में सीपीआईएम के नेतृत्व में पश्चिम बंगाल में प्रमुख विपक्षी दल बन गई। 2002 में देखेंगे आप लोग रेल मंत्री बनने के बाद उन्होंने नई ट्रेनों का प्रस्ताव दिया और कुछ एक्सप्रेस ट्रेन सेवाओं का विस्तार किया। पर्यटन विकसित करने के उद्देश्य से कुछ ट्रेनों ट्रेनों की आवृत्ति में वृद्धि की और भारतीय Railway खानपान प्रबंधन और पर्यटन निगम का प्रस्ताव भी दिया है। तो इनकी एक तरह से आप उपलब्धि भी कह सकते हैं, ठीक है। और पर्यटन आप जानते हैं कि हमारी अर्थव्यवस्था में कितना बड़ा योगदान देता है, ठीक है। फिर आप देखेंगे बुद्धदेव भट्टाचार्य की अगुवाई वाली वाम वाम मोर्चा सरकार द्वारा पश्चिम बंगाल में औद्योगिकरण के लिए किसानों और कृषि विशेषज्ञों के जबरन भूमि अधिग्रहण के खिलाफ 20 अक्टूबर 2005 को उन्होंने सक्रिय रूप से विरोध किया और इसमें ये जीत भी इन्हीं की हासिल हुई थी, ठीक है। फिर आप देखेंगे उन्होंने 31 मई 2009 से 19 जुलाई 2011 तक Railway मंत्री के इनके दूसरे कार्यकाल के दौरान कई नॉन स्टॉप टूरेंटो एक्सप्रेस ट्रेनों की शुरुआत की, जो प्रमुख शहरों को अन्य यात्री गाड़ियों और महिला विशेष ट्रेनों के माध्यम से आपस में जोड़ती थी। तो एक तरह से इनकी ये भी उपलब्धि आप लोग गिना सकते हैं। फिर आप देखेंगे अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और एस यू सी आई के गठबंधन ने पश्चिम पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव 2011 में आप देखेंगे 227 सीटें जीती, जिसमें से टीएमसी को एक सौ चौरासी सीटें, कांग्रेस को 42 और एस यू सी आई एक पर जीत दर्ज की थी, जिसके परिणाम स्वरूप वाम मोर्चा की हार हुई थी और इसी समय पहली बार ये मुख्यमंत्री बनी। फिर आप देखेंगे 20 मई 2011 को वह बंगाल की पहली महिला मुख्यमंत्री बन गई और वाम मोर्चा सरकार के 34 वर्षों के कार्यकाल को इन्होंने खत्म कर दिया और यहाँ से ममता बनर्जी का काम शुरू होता है, ठीक है, एक तरह से। और यू याद रखिए, ये भी याद रखना चाहिए कि यूएन के आम चुनाव में भारत का प्रतिनिधित्व भी किया है ममता बनर्जी ने, ठीक है। एक महिला सांसद के रूप में रूस में आयोजित world women round table conference में राष्ट्र का प्रतिनिधित्व किया है और वियतनाम में भारत के प्रतिनिधि के रूप में विश्व युवा सम्मेलन में भी भाग लिया था ममता बनर्जी ने। फिर आप देखेंगे कुआलालंपुर में आईसीएफटीयू और आईएलओ के कार्यकारी महिला सम्मेलन में भी भाग लिया था। उन्नीस सौ इक्यानवे में आप देखेंगे मानवाधिकार फिर से लागू करने के लिए 21 दिनों का धरना प्रदर्शन भी किया था। और भारत में विशेष रूप से पश्चिम बंगाल में महिलाओं की हाल हवालात में और अत्याचार के दौरान मौत के खिलाफ प्रदर्शन भी किया। इन्होंने काफी बढ़ चढ़ के महिलाओं के हक में भी कदम उठाए हैं। लंबे समय से चली आ रही गोरखालैंड की समस्या को हल करने की पहल करने का श्रेय भी ममता बनर्जी साहब को दिया जाता है। 2 सितंबर 2011 को दार्जिलिंग पर शासन करने के लिए गोरखालैंड क्षेत्रीय प्रशासन जीटीए नामक एक अर्ध स्वायत्त निकाय का गठन किया गया था और जीटीए में विधायी शक्तियों को छोड़कर वित्तीय, प्रशासनिक और कार्यकारी शक्ति निहित है। और आप समझ सकते हैं कौन कहता है कि महिलाएं पावरफुल नहीं होती हैं। इंदिरा गांधी को देखिए आप लोग कि पाकिस्तान ने टक्कर ली थी, पाकिस्तान के दो टुकड़े कर दिए थे। 1971 की बात कर रहा हूँ। आप समझ सकते हैं कि एक आपका जो अभी बांग्लादेश देखते हैं आप लोग, इंदिरा गांधी की एक तरह से देन थी। और अभी आप लोग पश्चिम बंगाल में मुख्यमंत्री साहब को देख लीजिए कि आप देख रहे हैं कि विपक्षी किस तरह से टूट पड़ा है, फिर भी अकेले ही पूरी तरह से चुनौतियों को स्वीकार कर रही हैं। तो इसलिए कहता हूं कि महिलाओं को अब किसी भी क्षेत्र में आप कमजोर मत समझिए, ठीक है, बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रही हैं। और याद रखिए, पढ़ी लिखी हैं तो स्वाभाविक सी बातें हैं कि पुस्तक भी लिखती रहती हैं, प्रिंटिंग भी करती हैं काफ़ी, ठीक है। बंगाली में ममता बनर्जी की पुस्तकें भी याद रखिए, आप लोग अगर बंगाल के हैं और फिर भी अगर चर्चा में रहती हैं, इस तरह के क्वेश्चंस आपके परीक्षाओं में भी पूछे जा सकते हैं। तो इनकी पुस्तकों की बात करें तो उपलब्धि हो गई, इनकी पुस्तक का नाम है। माँ माटी मानुस इनकी पुस्तक है, जनता दरबारी भी इनकी पुस्तक है, मानविक भी इनकी पुस्तक है, मातृभूमि भी इनकी पुस्तक है, अनुभूति भी इनकी पुस्तक है, तृणमूल भी इनकी पुस्तक है, जन्मायनी भी इनकी पुस्तक है, अशोभो अशोभो संकेत भी इनकी पुस्तक है, जागो बंगला भी इनकी पुस्तक है, गणतंत्र लज्जा भी इनकी पुस्तक है, एंडोला नैर कथा भी इनकी पुस्तक है। और अंग्रेजी में भी काफ़ी चर्चित है, अंग्रेजी भी आती है ना, आप समझ रहे हैं। तो अंग्रेजी में इनकी कौन कौन सी पुस्तक है? स्माइल मुस्कान, स्लॉटर ऑफ डेमोक्रेसी लोकतंत्र की हत्या इनकी पुस्तक है, स्ट्रगल ऑफ एक्सिस्टेंस अस्तित्व का संघर्ष इनकी पुस्तक का नाम है, डॉग हॉरिजन डार्क हॉरिजॉन, गहरा क्षितिज, ये भी इनकी पुस्तक है, ठीक है। और अगर इनके इन्हें दिए गए पुरस्कारों के बारे में बात करें तो वैसे तो कई पुरस्कार इन्हें दिए गए हैं और अभी भी देते रहेंगे, ठीक है, मिलते रहेंगे। फिलहाल काफ़ी चर्चा में दो ही पुरस्कार रहे हैं। देख सकते हैं 2012 में टाइम पत्रिका ने उनका दुनिया के 100 सबसे प्रभावशाली लोगों में से एक के रूप में उल्लेख किया था। आप समझ सकते हैं कि दुनिया में सबसे 100 ताकतवर या प्रभावशाली लोगों में ममता बनर्जी को भी चुना गया था। और ब्लूमबर्ग मार्केट्स पत्रिका ने उन्हें सितंबर 2011 में वित्त की दुनिया में 50 सबसे प्रभावी लोगों में से एक के रूप में चिन्हित किया था। तो ये पूरी कहानी है आपकी ममता बनर्जी की। और फिर से मैं बोल रहा हूँ कि कभी भी किसी की Biography कवर करता हूँ, उल्टे सीधे शब्द मत लिखना कभी भी, ठीक है। और देखिए आने वाले चुनाव में क्या होता है वो आप लोग अपडेट भी हो जाएंगे, ठीक है, देख लीजिएगा वहाँ।